Hello everyone, welcome back to our YouTube channel JK Study Info. I hope you are all doing well. आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं JKSSB supervisor exam के रिगार्डिंग एक ऑप्शनल नोटिफिकेशन जारी की गई है। एग्जाम ऑप्शनल नोटिफिकेशन आउट हो चुकी है, एग्जाम पोस्टपोन नहीं होने वाला है। एग्जाम अपने ही टाइम पर जो डेट दिया गया है उसी डेट पर रहने वाला है। एक ऑप्शनल नोटिफिकेशन जारी की गई है इस एग्जाम के रिगार्डिंग, इन पोस्टों के रिगार्डिंग। क्या वो अपडेट है, वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वीडियो को एंड तक देखना। चैनल पर पहली बार आ चुके हो, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, साथ में बेल आइकन को ऑल नोटिफिकेशन पर रखना ताकि आपको इसी तरह के अपडेट्स मिलते रहें। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। सबसे पहले नीचे कमेंट बॉक्स में मेंशन करना आपने कितना परसेंट सिलेबस कवर किया है। यहाँ पर आप देख सकते हो डिविजनल कमिश्नर की तरफ से एक ऑप्शनल नोटिफिकेशन जारी की गई है, जिसमें सब्जेक्ट आप देख सकते हो conduct of OMR based written examination for the post of supervisor. जो सुपरवाइजर पोस्ट हैं इनका एग्जाम अपने ही टाइम पर रहने वाला है। ये ऑप्शनल नोटिफिकेशन इससे पहले भी मैंने आपको दिखाया था कि अपने ही टाइम पर एग्जाम रहने वाला है। JKSSB के ट्विटर अकाउंट पर भी अपलोड किया गया था। अपने ही टाइम पर एग्जाम रहने वाला है जो कि है ट्वेंटी थर्ड जून 2024। बहुत सारे कैंडिडेट्स, बहुत सारे एस्पिरेंट्स मैसेज कर रहे थे, कमेंट कर रहे थे ये एग्जाम पोस्टपोन होना चाहिए, हम JKSSB ऑफिस जाएंगे। तो यहाँ पर आपको अब एश्योरिटी मिल चुकी होगी कि आपका जो एग्जाम है वो अपने ही टाइम पर रहने वाला है। ये यहाँ पर आप देख सकते हो जो भी डीसीज हैं, डिविजनल कमिश्नर्स हैं हर एक डिस्ट्रिक्ट के, उनकी तरफ से ये नोटिफिकेशन जारी की गई है। अलग अलग डिस्ट्रिक्ट के लिए यहाँ पर अलग अलग नोटिफिकेशन जारी की गई है, किस डिस्ट्रिक्ट में सेंटर कहाँ पर है, अरेंजमेंट्स किए गए हैं। और साथ में यहाँ पर आप देख सकते हो हर एक डिस्ट्रिक्ट की नोटिफिकेशन जारी की गई है, जिसमें मेंशन किया गया है जो सुपरवाइजर पोस्ट है उनका एग्जाम अपने ही टाइम पर रहने वाला है जो कि है चौबीस जून 2024। 11 AM से आपका एग्जाम रहने वाला है और 1 PM तक, ये आप यहाँ पर देख सकते हो। साथ में मेंशन किया गया है जितने भी डिस्ट्रिक्ट्स हैं जम्मू एंड कश्मीर में, अलग अलग डिस्ट्रिक्ट में अलग अलग एग्जामिनेशन रहने वाला है। और साथ में यहाँ पर लिस्ट भी दिया गया है एनेक्जर ए में, एनेक्जर ए में दिया गया है किस डिस्ट्रिक्ट में कहाँ पर सेंटर रहने वाला है। ये ऑप्शनल नोटिफिकेशन जारी की गई है, आज ही ऑप्शनल नोटिफिकेशन जारी की गई है। आप यहाँ पर देख सकते हो, अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम चेक कर सकते हो और कहाँ कहाँ पर एग्जामिनेशन सेंटर रहने वाला है, और हर एक एग्जामिनेशन सेंटर का कोड भी देख सकते हो और हर एक एग्जामिनेशन सेंटर में किस एग्जामिनेशन सेंटर में कितने एस्पिरेंट्स टोटल रहने वाले हैं, कितने का एग्जाम रहने वाला है, वो आप इस ऑप्शनल नोटिफिकेशन में देख सकते हो। जितने भी कैंडिडेट्स हमें कमेंट कर रहे थे, मैसेज कर रहे थे कि ये एग्जाम पोस्टपोन होने वाला है या होना चाहिए, उनके लिए यहाँ पर बैड न्यूज़ है, क्योंकि अब ये एग्जाम पोस्टपोन नहीं होने वाला है। अरेंजमेंट्स किए गए हैं, आपका एग्जाम ट्वेंटी थर्ड जून को ही रहने वाला है। ये कंफर्मेशन है, ऑफिशियल कंफर्मेशन। इससे आपको इससे आपको अंदाज़ा हो चुका होगा कि अब आपने अपनी प्रिपरेशन कंटिन्यू रखनी है, एग्ज़ाम पोस्टपोन नहीं होगा। बहुत सारे एस्पिरेंट्स इसके रिगार्डिंग वेट कर रहे थे कि कहीं से हमें नोटिफिकेशन मिले कि एग्ज़ाम जो है वो पोस्टपोन होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर फाइनल अपडेट आ चुकी है। डिविजनल कमिश्नर्स की तरफ से अरेंजमेंट्स की गई हैं हर एक सेंटर में, हर एक इंस्टीट्यूशंस में, हर एक डिस्ट्रिक्ट के लिए, वो आप यहाँ पर देख सकते हो। यही इसमें मेंशन किया गया है। जो एग्ज़ाम है ट्वेंटी थर्ड को वो अपने ही टाइम पर रहने वाला है, अपने ही डेट पर रहने वाला है। इसके बाद आपका एडमिट कार्ड आएगा, वो दो या तीन दिन पहले आता है, उसकी भी अपडेट आपको JKSSB की ऑफिशियल वेबसाइट पर मिलने वाली है। ये आप यहाँ पर देख सकते हो, इनकी जो वेबसाइट है W W dot Kashmir division dot N I C dot in, इनकी तरफ से यहाँ पर नोटिफिकेशन जारी की गई है जिसमें मेंशन किया गया है Union Territory of Jammu and Kashmir Divisional Commissioner Kashmir, Amar Niwas complex, Tankipora, Srinagar. ये आप यहाँ पर देख सकते हो, डेट भी चेक कर सकते हो, ये नोटिफिकेशन कब जारी की गई है, ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी की गई है। ये थी एक बहुत ही बड़ी अपडेट बहुत सारे एस्पिरेंट्स के लिए। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। इसी तरह के अपडेट्स पाने के लिए चैनल पर बने रहे। मिलते हैं अपने इसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड लक।